हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome back to Dream Classes. तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग पढ़ने वाले हैं BIOLOGY के बुक सॉल्यूशन के लेसन सिक्स को, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और इस सेशन को अंत तक देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत ही कामगार साबित होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो ज़्यादा समय नहीं लेंगे आप लोगों का, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। देखिए हमारे टॉपिक का नाम है आज का इस BIOLOGY के बुक सॉल्यूशन के लेसन छः का। तो हमारा टॉपिक है देखिए बनसागति का आणविक आधार, यानी इंग्लिश में हम लोग बोल सकते हैं मॉलिक्यूलर बेसिक ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है, इनहेरिटेंस। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के इस शानदार टॉपिक को। तो आज के इस पहले प्रश्न पे बात करते हैं। देखिए सबसे पहले प्रश्न को ही हम लोगों ने VVI करा है, तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए 2014 में ये रिपीटेड प्रश्न है। तो प्रश्न हमारा है कि आरएनए के प्रकारों को लिखे, ठीक है, आरएनए के प्रकारों को लिखे। चलिए तो सबसे पहले इसके आंसर को जानेंगे। इसका प्रकार देखिए इस तरह से है। पहला है एमआरएनए, इसके बारे में जान लेंगे कुछ कि यह डीएनए के कोड को ग्रहण कर उसे अमीनो अम्ल के रूप में डिकोड करता है, ठीक है। दूसरा इसमें जानेंगे टीआरएनए, ये सब है आरएनए के प्रकार हैं, एमआरएनए, टीआरएनए। अब टीआरएनए के बारे में कुछ जानेंगे कि इसे विलेय आरएनए भी कहते हैं और यह राइबोन्यूक्लियोटाइड का बना होता है और यह सबसे छोटा आरएनए अणु होता है। अब हम लोग जानेंगे इसके थर्ड टॉपिक में आर स्मॉल आर और कैपिटल आरएनए, ठीक है। अच्छे से देखिए पढ़िएगा, सारे टॉपिक को पढ़ने में थोड़ा सा कठिनाई होगा। यहाँ पे सबसे पहले हमारा क्या था, स्मॉल are और कैपिटल आरएनए, ये वाला, ठीक है। फिर स्मॉल टी और कैपिटल आरएनए, फिर यहाँ पे स्मॉल are और कैपिटल आरएनए। तो यह सबसे स्थिर प्रकृति का आरएनए होता है, ठीक है, और राइबोसोम से लगा होता है जो कि, और यह तीनों प्रकार के आरएनए में सर्वाधिक क्रियाशील होता है, ठीक है। तो ये था हमारा आरएनए का पूरा टॉपिक। तो अच्छे से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिन बच्चों को कोई तकलीफ हो तो वो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कुछ भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न बहुत ही शानदार है, बहुत बार रिपीटेड प्रश्न, 2011, 15, 17, इस बार भी आने का पूरा चांस है। प्रश्न हमारा है डीएनए आरएनए के बीच दो प्रमुख अंतर को बताइए। तो अंतर वाले प्रश्नों को हम लोगों ने पीछे भी पढ़ा था कि किस प्रकार से आपको लिखना है। देखिए सबसे पहले समझा देते हैं टॉपिक अच्छे से, बच्चे ध्यान देंगे इस टाइप के क्वेश्चन को, ठीक है, कि अंतर वाले प्रश्नों को आप लोगों को कैसे लिखना है। एक तरफ हम लोगों ने डीएनए को लिखा, एक तरफ आरएनए को रखा, ठीक है। उसके बाद हम देखिए इधर डीएनए के तरफ पहले टॉपिक में लिखेंगे कि यह डबल हेलिकल संरचना होती है और इधर लिखेंगे यह सिंगल धागे के समान संरचना होती है। फिर देखिए बच्चे गलती क्या करते हैं, जैसे दूसरा टॉपिक हम लोगों ने यहाँ से स्टार्ट किया तो इसका भी जो है दूसरा टॉपिक इस टॉपिक वाला, ठीक है, इसका भी इसी के सामने से स्टार्ट करना है, ठीक है, यहीं पे बच्चे गलती करते हैं। चलिए अब इसका दूसरा टॉपिक जानेंगे कि इसमें काइस्टोसाइन, एडिनाइन और थाइमीन तथा ग्वाइनिन नामक नाइट्रोजनी क्षार पाए जाते हैं। और इधर जानेंगे इस टॉपिक में कि इसमें ग्वाइनिन, एडिनाइन, साइटोसाइन तथा यूरासेल जैसे नाइट्रोजनी क्षार पाए जाते हैं। तो ये था हमारा दूसरा टॉपिक, समाप्त हो गया। चलिए ये है देखिए हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पर जाकर सर्च करिए, ठीक है, Dream Classes, आपको एकमात्र चहीता चैनल मिलेगा देखने को, ठीक है। चलिए तीसरे टॉपिक पे बढ़ते हैं। तो देखिए इस टॉपिक में आज हम बहुत ही छोटे-छोटे प्रश्नों को कवर करेंगे, लेकिन बहुत ही VVI प्रश्न है, ठीक है, छोटा है पर बहुत ही अच्छे-अच्छे प्रश्न को आज हम लोग कवर करेंगे। तो मात्र ज़्यादा नहीं, पांच प्रश्नों को ही कवर करेंगे, तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा, ठीक है, क्योंकि आज का ये टॉपिक बहुत ही उपयोगी साबित होने वाला है। प्रश्न हमारा है कि बहुविकल्पता के बारे में सोदाहरण लिखें, मतलब उदाहरण सहित बहुविकल्पता के बारे में लिखिए। ये देखिए 2016 में रिपीटेड प्रश्न है। तो चलिए इसके आंसर को हम लोग जानते हैं, बहुत सारे बच्चे जानते भी होंगे इसका आंसर कि किसी लक्षण की वंशागति का नियंत्रण जो है जब दो से अधिक जीन अलील द्वारा है होता है तो स्थिति बहुविकल्पता कहलाता है, जैसे मानव में ए बी ओ रक्त समूह की वंशागति। देखिए फिर से पढ़ रहे हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ होगा बच्चों को कि किसी लक्षण की वंशागति का नियंत्रण जब दो से अधिक जीन या अलील द्वारा होता है तो स्थिति बहुविकल्पता यही क्या होता है, कहलाता है। और जिसे जैसे कि मानव में ए बी ओ रक्त समूह की वंशागति, ठीक है, ये है इसका उदाहरण। चलिए अब अगला क्वेश्चन पे बात करते हैं, अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक हमारा है देखिए पुनर्योगनी डीएनए से आप क्या समझते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न ये भी है। देखिए प्रश्न हमारा बहुत ही छोटा लेकिन बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि पुनर्योगजी डीएनए से आप क्या समझते हैं। चलिए इसके आंसर को जानते हैं कि सन 1972 में यह पता चला कि किसी एक जीव से डीएनए का खंड लेकर दूसरे जीव के डीएनए के साथ शरीर से बाहर संकरण कराना संभव है, ऐसा माना गया, कोई वैज्ञानिक इसे खोज किए, और इस संकरण से प्राप्त डीएनए को पुनर्योगजी डीएनए कहा गया, ठीक है। तो यही था इसकी खोज भी। देखिए यहाँ पे दिया गया 1972 में यह पता चला। तो ये वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में भी आपको पूछा जा सकता है कि पुनर्योजनी डीएनए के बारे में कब पता चला, तो 1972 में, ठीक है। तो ये था इसका सटीक आंसर। तो चलिए दोस्तों आज के इस लास्ट टॉपिक पे हम बात करते हैं इस लेसन सिक्स के पार्ट वन के लास्ट टॉपिक पे बात करते हैं। तो आज का वीडियो हमारा यहीं तक रहेगा, लेसन इस क्वेश्चन नंबर फाइव तक, ठीक है। और आगे इस पार्ट टू में हम लोग इसके पाँच से छः और प्रश्नों को कवर करेंगे तो हमारा ये लेसन समाप्त हो जाएगा। तो चलिए इस बुक सॉल्यूशन में आज इस लास्ट प्रश्न को भी देख लेते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए पीछे हम लोगों ने पढ़ा था कि एम आर एन ए और टी आर एन ए में अंतर बताएं, ठीक है। ये देखिए VVI कराया हम लोगों ने, तो आप लोग भी जरूर करिएगा। 2016 में रिपीटेड प्रश्न है। देखिए अंतर वाले प्रश्न में पीछे भी हम बताते आ रहे हैं, एक तरफ एम आर एन ए को रखा हम लोगों ने, एक तरफ टी आर एन ए को। अब जानेंगे एम आर एन ए के तरफ कि यह जीवाणु में पाया जाता है। एम आर एन ए कहाँ पाया जाता है? जीवाणु में, और यह अमीनो अम्ल में पाया जाता है, यानी कि टी आर एन ए कहाँ पाया जाता है? अमीनो अम्ल में। अब इधर आएंगे दूसरे टॉपिक पे, यह प्रोटीन संश्लेषण करता है, यानी कि एम आर एन ए क्या करता है? प्रोटीन संश्लेषण करता है। और टी आर एन ए के तरफ जानेंगे, यह अनुवांशिक कूट को पढ़ने, पढ़ने का काम करता है। यह अनुवांशिक कूट को पढ़ने का काम कौन करता है? तो टी आर एन ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसके तीसरे टॉपिक पे। तीसरे टॉपिक में हम लोग जानेंगे यह टेम्पलेट प्रदान करता है, और इधर जानेंगे हम लोग कि यह आर एन ए स्थानांतरण के दौरान संरचनात्मक उत्प्रेरक की भूमिका निर्वाह करता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों हमारा आज का टॉपिक। तो आज का टॉपिक हमारा यहीं तक चलेगा। तो उम्मीद है ये सेशन आप लोग के लिए बहुत ही बेटर रहा होगा। तो चैनल पे इसी तरह बने रहें, सपोर्ट करते रहें Dream Classes को, और वीडियोस को अंत तक जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएं हमें कि यह वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। तो thank you for watching this video.